SequenceAndSeries exercise 9.3 का 21 क्वेश्चन है। Find four numbers forming a GP in which third term greater than the first by 9। जो third term है वो फर्स्ट टर्म से 9 ज्यादा है। According to question third term first term से 9 ज्यादा है। अब g.p में ए एन का फॉर्मूला सभी बच्चों को पता होगा, तो ये हो गया A R square equal to A plus 9। अगर हम ए को लेफ्ट हैंड पे ले आते हैं तो ए की वैल्यू हमारी 9 upon R square minus 1, ये हमने फर्स्ट इक्वेशन डाल दी इसको। एंड आगे पढ़ते हैं। अब second term greater than the fourth term by 18, जो सेकंड टर्म है वो फोर्थ टर्म से 18 ज्यादा है। सेकंड टर्म का मतलब ए आर, थर्ड टर्म का मतलब ए आर क्यूब। ये हमारे पास यहाँ पे दो इक्वेशन बनने वाली हैं जिनको हम सॉल्व करके ए और आर निकाल देंगे। तो यहाँ से भी हम ऐसे वैल्यू निकाल लेते हैं, ए, ए आर इसमें से कॉमन ले लेते हैं, माइनस के ए आर कॉमन ले लेते हैं, तो ए की वैल्यू ये हो गई, सॉरी ये आ गया। अब हम यहाँ पे ए की वैल्यू पुट कर देते हैं, 9 upon R square minus 1, है ना, लिख देते हैं यूजिंग 1, तो ये हमारा कैंसिल हो गया, तो आर की वैल्यू आ गई माइनस टू। पुट आर इन 1, तो ए आ गया 9 अपॉन थ्री, थ्री। तो क्वेश्चन में 4 टर्म्स पूछी थी, तो वो 4 टर्म हम निकाल पाएंगे आसानी से। तो 4 टर्म्स आर, फर्स्ट टर्म 3, फिर आर से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस सिक्स, फिर आर से मल्टीप्लाई करेंगे 12, फिर माइनस ट्वेंटी फोर, ये आंसर हो गया। तो ये 4 टर्म है g.p में, जिनमें से थर्ड टर्म फर्स्ट से 9 ज्यादा है और जो सेकंड टर्म है वो फोर्थ टर्म से 18 ज्यादा है। ठीक है, तो आ गया होगा समझ में सभी को अच्छे से, काफी अच्छा क्वेश्चन था।